Four three two one. Bharat और वियतनाम रक्षा, परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग और अन्य क्षेत्रों में द्विपक्षीय सहयोग को मजबूत करेंगे। वियतनाम यात्रा के दौरान राष्ट्रपति का प्रेस वक्तव्य। राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने कहा है कि भारत और वियतनाम रक्षा, परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग, बाहरी अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, तेल एवं गैस, संरचना विकास, कृषि और नवाचार आधारित क्षेत्रों में द्विपक्षीय सहयोग को मजबूत बताएँगे। उन्होंने वियतनाम की यात्रा के दौरान एक मीडिया वक्तव्य में यह कहा है। श्री रामनाथ कोविंद ने कहा कि वियतनाम के राष्ट्रपति फू ट्रॉग के साथ उनकी बातचीत बहुत सकारात्मक और रचनात्मक रही। उन्होंने कहा कि दोनों देश भारत प्रशांत क्षेत्र में शांति और समृद्धि के लिए प्रतिबद्ध हैं। दोनों देश रक्षा और सुरक्षा सहयोग को और बढ़ाएँगे तथा इस दिशा में वियतनाम के सशस्त्र बलों को भारत में प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि वियतनाम तटरक्षक के लिए हाई स्पीड गश्ती जहाजों के संबंध में वन एक सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण दिए जाने की प्रक्रिया की समीक्षा भी की गई। राष्ट्रपति ने कहा कि दोनों देश आतंकवाद के हर रूप की निंदा करते हैं और इस खतरे के विरुद्ध पूरी दुनिया के साथ खड़े हैं। दोनों देश समुद्री सुरक्षा सहयोग को मजबूत करने के लिए जल्द वार्ता शुरू करेंगे। आर्थिक और औद्योगिक पहलों का उल्लेख करते हुए श्री रामनाथ कोविंद ने कहा कि दोनों देश अपने अपने क्षेत्रों में बढ़ते आर्थिक अवसरों का लाभ उठाने के लिए उद्योगों को प्रोत्साहित करेंगे।
उन्होंने कहा कि भारत वियतनाम आर्थिक रिश्तों में इजाफा हो रहा है। दोनों देशों के बीच पिछले वर्ष 12.8 अरब अमेरिकी डॉलर का द्विपक्षीय कारोबार हुआ था। श्री कोविंद ने आशा व्यक्त की कि दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय कारोबार वर्ष 2020 तक 15 अरब अमेरिकी डॉलर तक पहुँच जाएगा। राष्ट्रपति ने कहा कि भारत के राष्ट्रपति के रूप में दक्षिण पूर्व एशिया और आसियान क्षेत्र की यह उनकी पहली यात्रा है। उन्होंने कहा कि वियतनाम के तत्कालीन राष्ट्रपति श्री हो ची मिन्ह ने उन्नीस में भारत की 11 दिवसीय ऐतिहासिक यात्रा की थी। उन्होंने कहा कि मैं इस यात्रा के 60 वर्ष के बाद वियतनाम आया हूँ और मुझे खुशी है कि आसियान क्षेत्र की मेरी पहली यात्रा वियतनाम से आरंभ हुई है।